आज के हमारी इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे KYC के बारे में आपके पास कोई bank account तो जरूर होगा या फिर आप सायद निवेस करते होंगे bank FDs में या फिर mutual funds में या फिर stock market में या फिर सायद आपने कभी sim card ही खरीदा होगा तो आपने KYC सब्द के बारे में जरूर सुना होगा पर क्या आप जानते हैं कि KYC क्या होता है या फिर KYC को complete करना क्यों important है और आप KYC को कैसे complete कर सकते हैं आज की हमारी इस वीडियो में आपको मिलने वाला इनी सभी सवालों का जवाब तो छोट इसी वीडियो आप इसको अंतक जरूर देखिएगा हेलो दोस्तो एक अफिर से स्वागत करता हूँ आप सभी का मेरे चैनल में अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर से सस्क्राइब कर लिजिए साथी प्रेस कर दीजिए बैल आइकन को ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें तो चलिए बढ़ते हैं अपने पहले सवाल के तरफ और जान लेते हैं कि क्या होता है देखे किसी बैंक के पास बहुत सारे अकाउंट होल्डर होते हैं और किसी भी मूचल फंड हाउस या ब्रोकर के पास बहुत सारी इन्वेस्टर्स होते हैं और किसी टेलीकॉम कंपनी के पास बहुत सारे कस्टमर्स हो सकते हैं जिसको कि उस टेलीकॉम कंपनी ने सिम कर्ड प्रोवाइट किया होंगे तो अब यह बैंक्स यह टेलीकॉम कंपनी से या फिर यह मीचल फंड हाउस ब्रोकर कैसे आइडिटिटीफाई करेंगे कि इनके जो कस्टमर से हो कौन है इनके इन्वेस्टर्स कौन है इनके अकाउंट होल्डर्स कौन है तो इसी प्रोब्म को सॉल्व करने के लिए इंडिया में ये 2002 में के वाइसी को इंप्लिमेंट किया गया था जिसका मतलब होता है नो यूर्क कस्टमर्स यानि कि अपने कस्टमर को जानना इसी की मदद से कोई ट इसके अलावा भी तमाम सर्विसे जिनको लेने के लिए आपको पहले अपने के वाइसी को पूरा करना ही होगा ते लिए अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि आखे के वाइसी को कम्प्लीट करना क्यों इंपोर्टन है दिखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि के वाइसी की मदद से ही कैसे कोई भी बैंक फंड फंड आउसे और कोई टेलिकॉम कंपनीए इडेंटिटीटि साइब करती है अपने कंश्टमर्थ को या फिर वैरिफाइ करते में क्यों कंपनीस को बैंक को मदद मिलती है किसी भी तरह के illegal activities को रोकने में यह illegal activities कुछ भी हो सकता है जैसे कि money laundering या फिर illegal funding एक्सेक्टर एक्सेक्टर एक्जांपल को तोर पर मान लिजे कि अगर कोई bank बिना KYC के account open कर देती है तो लोग fake account open करके money laundering कर सकते हैं एक money को white money में convert कर सकते हैं तो ऐसे activities को रोकने के लिए KYC को complete करना बहुत जरूरी होता है लाकिन बैंक्स और companies को पता चल सके कि जिस भी customer को यह अपनी services provide कर रहे हैं वह आकि असल में है कौन उनकी identification क्या है उनका address क्या हो रहते कहा है चलिए बढ़ते हैं अपने इंडिया में online KYC बड़ी आसानी से हो जाता था आधार-based OTP verification की मदद से पर अभी फिलहाल के लिए Supreme Court ने इस पर कुछ security reasons से रोक लगा दिये तो अभी के लिए आप online KYC नहीं कर सकते हैं वह सकता है कि आगे जाकर इस service को फिर से शुरू करती आ जाए पर अभी के लिए ताप online KYC नहीं कर सकते हैं आपको अपने KYC offline ही करना होगा तो चलिए जान लेते हैं कि आप अपने KYC offline complete कैसे कर सकते हैं details और उसके साथी आपको attach करना होगा एक proof of identity और एक proof of address एक और आप KYC form और इन बाकी documents को submit कर देंगे तर लगवग एक हपते के अंदर अंदर आपको KYC complete हो जाएगा तो चलिए तो उमीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा कि KYC क्या होता है और इसकी importance क्या है तो गए आ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद